SD Sarkari Yojana YouTube channel पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद आशा कामना करता हूं आप सभी ठीक होंगे, बेहतर होंगे। भारतीय रेलवे नई महाभर्ती आ गई है। साथियों, सालों का इंतजार, बड़े लंबे ट्विटर कैंपेन बच्चों ने किए, बड़े लंबे आंदोलन इसको लेकर बिहार से उत्तर प्रदेश समेत भिन्न भिन्न राज्यों में इसको लेकर देखने को मिला। लगभग 2019 के बाद भारतीय रेलवे का ये नया भर्ती आया है और ये तो एक महज एक आपके लिए वो है, बाकी बड़ा महा तो बम्पर महाबम्पर लाखों पदों का भर्ती बहुत जल्द आपको देखने को मिलेगा, जिसका नाम रेलवे ग्रुप डी भर्ती आपको देखने का वो भर्ती मिलेगा साथियों, जिसका करोड़ों देशवासी इंतजार कर रहे हैं और इस भर्ती का भी देशवासी इंतजार कर रहे थे। तो ये ऑनलाइन आवेदन फॉर्म इसके शुरू हो गए। पूरा स्टेप ए टू जेड जानकारी आपको इस भर्ती का हम इस वीडियो में प्रदान करेंगे। साथियों, SD Sarkari Yojana चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। सभी राज्यों में भर्ती है, सभी राज्यों की पदों की जो सूची है वो जारी कर दिया गया है। रेलवे ने स्टेट वो नहीं बना रखा, रेलवे ने स्टेट वाइज जोन बना रखे हैं। तो साथियों, पूरा ए टू जेड जानकारी आपको इस वीडियो में प्रदान करेंगे। SD Sarkari Yojana चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। SD Sarkari Yojana यूट्यूब चैनल पर भारत के अंदर मोदी सरकार की छोटी बड़ी योजना हो, भारत के अंदर मोदी सरकार छोटा बड़ा आदेश हो, नए नियम हो, योजनाओं में बदलाव हो, या फिर कुछ भी ऐसा भारत के अंदर मोदी सरकार का है जिसका लेना देना आपसे है, सटीक विश्वसनीय देने का काम करता है। अगर आप मेरे साथ जुड़े तो आप ये नहीं कह सकते मुझे पता नहीं चला ये योजना कब आए कब चली गई, ये बदलाव कब हुआ और कब चला गया, ये नए नियम कब आए कब चले गए, ये लिस्ट कब जारी हुई, ये पैसा कब जारी हुआ। और भारत का कोई भी बड़ा भर्ती हो जिसका लेना देना आपसे है, सटीक विश्वसनीय देने का काम हम उस भर्ती का भी आपके लिए करेंगे। पीएम किसान सम्मान निधि, आयुष्मान कार्ड हो, बीपीएल राशन कार्ड हो, राशन हो, पैन कार्ड हो, आधार कार्ड हो, एटीएम कार्ड हो, बैंक हो, लोन हो, पीएम आवास योजना, पीएम उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री का कोई भी योजना, सब कुछ मिलेगा, सटीक मिलेगा, विश्वसनीय मिलेगा। एक बार फिर हाथ जोड़कर चैनल सब्सक्राइब का अपील करते हैं। ये एक नंबर है जो हमें मोटिवेट करता है, अधिक हौसला, हिम्मत, ताकत, प्रेरणा देने का काम करता है। तो साथियों, अब सीधा भर्ती की तरफ चलते हैं। सीधा भर्ती का डिटेल पूरा का पूरा आपको प्रदान करने का काम हम करते हैं। साथियों, सबसे पहले government of India, ministry of railway, rail मंत्रालय भारत सरकार द्वारा ये भर्ती है, ये कोई राज्य सरकार द्वारा भर्ती नहीं है। एडवर्टाइजमेंट नंबर एक स्लैश दो हजार चौबीस है। उन्नीस फरवरी इस भर्ती का आवेदन का अंतिम तिथि है। क्या है भाई? उन्नीस फरवरी आवेदन का अंतिम तिथि है। बीस तारीख से आपका आवेदन फॉर्म शुरू हो चुका है। साथियों, बीस फरवरी से उनतीस फरवरी के बीच यदि आपसे फॉर्म भरने में कोई मिस्टेक हो जाता है तो आप वो सही इसके अंदर कर पाएंगे। भाई, इसके अंदर पद का जो नाम है गुरुजी, पद का नाम असिस्टेंट लोको पायलट है, जिसे आप शॉर्ट फॉर्म में एलपी कहा जा कहते हो। साथियों, ग्रुप डी हो गया, एनटीपीसी और एलपी और टीटी, ये चार बड़ी बड़ी महाभर्तियां रेलवे के अंदर होती हैं। लेवल टू का पद है, बहुत अच्छा खासा सैलरी इसके अंदर आपका रहने वाला है। साथियों 18 से 30 साल उम्र है, लेकिन इसमें छूट है, पूरा बताएंगे। छप्पन सौ छियानवे इसके अंदर आपके पद है, जोन वाइज स्टेट वाइज इसके अंदर आपके सत्तावन सौ पद है। साथियों ये नोटिफिकेशन है जो आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं। ये अहमदाबाद गुजरात का, अजमेर राजस्थान का, बेंगलोर कर्नाटका का, भोपाल एमपी का, भुवनेश्वर उड़ीसा का, बिलासपुर, चंडीगढ़, चेन्नई, गोरखपुर, गुवाहाटी, जम्मू, श्रीनगर, कोलकाता, मालदा, मुंबई, मुजफ्फरपुर, पटना, प्रयागराज, रांची, सिकंदराबाद और सिलीगुड़ी असम और तिरुवनंतपुरम तमिलनाडु केरला। साथियों ये भिन्न भिन्न जो है अलग अलग जोन में अलग अलग जो है ये वैकेंसीज आप मेरी स्क्रीन पर देख रहे हैं। अब इसका पूरा आपको जो है निचोड़ दे देता हूं भाई, रामायण नहीं सुनाता हूं, पूरा निचोड़ भाई आपके काम का। रिक्रूटमेंट रेलवे बोर्ड इसका रिक्रूटमेंट है, रेलवे बोर्ड स्वयं अपनी भर्ती करता है। पद का नाम असिस्टेंट लोको पायलट है। विज्ञापन नंबर एडवर्टाइजमेंट नंबर C T one slash दो हजार चौबीस है, ठीक है भाई। साथियों वैकेंसी छप्पन सौ छियानवे ऑल ओवर इंडिया के अंदर आपका जॉब लोकेशन इसमें रहने वाला है। पे स्केल उन्नीस हजार नौ सौ है, कैटेगरी आरआरबी एलपी, ठीक है साथियों। इसके अलावा बीस जनवरी से आवेदन का शुरू आपका हुआ है साथियों, उन्नीस फरवरी आपका आवेदन का अंतिम तिथि है। बीस से उनतीस के बीच आप फॉर्म एडिट कर पाएंगे। फीस जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट का जो फीस है पांच सौ रुपया है। एससी एसटी ईएसएम फीमेल और ईबीसी कैंडिडेट की जो फीस है वो ढाई सौ रुपया है। ऑनलाइन माध्यम से आपका फॉर्म भरा जाएगा। गुरुजी उम्र अठारह से तीस साल इसके अंदर उम्र है, न्यूनतम अठारह अधिकतम तीस साल है। पांच साल की जनरल एससी एसटी के लिए छूट अठारह से पैंतीस और तीन साल का आपकी ओबीसी के लिए छूट अठारह से तैंतीस साल उम्र है। भाई दसवीं होना चाहिए, साथ में दस जमा दो इसके अंदर योग्यता है, ग्यारहवीं बारहवीं नहीं, दस जमा दो, दो आईटीआई का कोई कोर्स हो या डिग्री हो या कोई आपके पास डिप्लोमा हो या कुछ भी रिलेवेंट फील्ड में आपके पास होना चाहिए। दसवीं के साथ दो साल का आपके पास कोई कोर्स आईटीआई डिप्लोमा या डिग्री वगैरह होना चाहिए, ठीक है भाई। छप्पन सौ छियानवे इसके अंदर आपका पद पोस्ट है। साथियों इसके अंदर जो सिलेक्शन प्रोसेस आपका रहने वाला है, स्टेज फर्स्ट में आपका रिटन एग्जाम होगा जो कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, आपको ऑप्शन टाइप ये पेपर आपका रहने वाला है, टिक करना है सही, चार ऑप्शन आपको दे देंगे, फिर डीवी, फिर आपका मेडिकल, ठीक है साथियों। जो फर्स्ट सीबीटी आपका होगा वो साठ मिनट का होगा, क्वेश्चन उसके अंदर पिछहत्तर आपके आएंगे, एक तिहाई आपका नेगेटिव मार्किंग उसके अंदर रहना रहेगा। साथियों इसको पास करने के लिए जनरल और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट को चालीस प्रतिशत नंबर जरूरी है, ओबीसी को तीस परसेंट और एससी एसटी के लिए पच्चीस, एससी के लिए तीस परसेंट, एसटी के लिए पच्चीस प्रतिशत अंक उसके अंदर अनिवार्य है। मैथमेटिक्स आपका आएगा, रीजनिंग एंड एबिलिटी आपका आएगा, ठीक है, जनरल साइंस आएगा और जनरल अवेयरनेस आपका आएगा। ये चार सब्जेक्ट आपका जो है इसके अंदर पूछे जाना है। तो दोस्तों साठ मिनट का समय, पिछहत्तर क्वेश्चन, पिछहत्तर नंबर, चार सब्जेक्ट। तो ये इस भर्ती का पूरा का पूरा डिटेल था जो हमने आपको विस्तार पूर्वक देने का काम किया है। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा, उम्मीद है आपको अच्छा लगा होगा। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।